मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों यहाँ पर ये जो हमारा सीरीज़ है जिसके अंदर हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर अप करेंगे। हर दिन आपको एक दो वीडियो ऐसे मिलेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, तो इनको आप बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। पीडीएफ अगर आपको इस वीडियो का चाहिए तो उसके लिए आप Telegram जो हमारा चैनल है उससे जुड़ जाइए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। तो रोज़ रात को आठ बजे एक ऐसा ही वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी जिनको आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते आने वाले exam uppcs के लिए या फिर आप आर ओ बी यू या फिर किसी भी दूसरे exam की तैयारी कर रहे हैं। बहरहाल टारगेट है हमारा उत्तर प्रदेश पीसीएस। देखिए अब कई बार आपने एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चंस देखे होंगे जहां पर आपको ये पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा स्टेट जो है वो सबसे पहले गठित किया गया, सबसे पहले बना, या फिर आपको चार स्टेट दे देंगे, उसको क्रोनोलॉजिकली आपको अरेंज करना होगा कालक्रम के अनुसार उनके स्थापना दिवस के अकॉर्डिंग, ठीक है। सो उस सब चीज़ में काफ़ी दिक्कत होती है। क्यों? क्योंकि जब आपने उसको देखा ही नहीं अभी तक, आपको पता ही नहीं कि कौन सा स्टेट का फॉर्म हुआ तो कैसे करेंगे, ठीक है। सो उसी को यहाँ पर बहुत ईजी तरीके से हम लोग कवर अप करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम स्टेट देखेंगे, इसके बाद हम बात करेंगे उसकी डेट की, फिर ईयर की, और फिर हम बात करेंगे कि पहले जब वो स्टेट नहीं था तब वो क्या था, ठीक है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं वेस्ट बंगाल की। जब आज़ादी मिली हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में, सबसे पहले वेस्ट बंगाल बना है बीस जून को, बीस जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। इससे पहले बंगाल क्या था? That was part of Bengal province, यानी कि बंगाल प्रांत का एक हिस्सा था पश्चिम बंगाल, ठीक है, जो कि ब्रिटिश इंडिया के अंडर था। इसके बाद अगला स्टेट आता है आपका हिमाचल प्रदेश। तो जब हम बात कर रहे हैं किसकी, हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश आपका कब बना है? पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, ठीक है। अब इससे पहले ये जो पार्ट था ये आपका प्रिंसली स्टेट जो था पंजाब, उसका एक पार्ट हुआ करता था हिमाचल प्रदेश, और उन्नीस सौ अड़तालीस, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में जाकर ये एक राज्य बना है। तो इस तरीके से सबसे पहला जो राज्य है वो आपका वेस्ट बंगाल। सेकंड मतलब आज़ादी के बाद की बात कर रहे हैं, आज़ादी के बाद सबसे पहला जो बना पश्चिम बंगाल बना, उसके बाद बना आपका हिमाचल प्रदेश, इसको राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। इसके बाद आया आपका राजस्थान। राजस्थान तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को बना। अब ये पहले पार्ट था जो राजपूताना आपका एक प्रिंसली स्टेट हुआ करता था, उसका पार्ट था राजस्थान, ठीक है। और उन्नीस सौ उनचास में तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को ये जो है स्टेटहुड का दर्जा इसने प्राप्त किया। इसके बाद नंबर आता है आपका उत्तर प्रदेश, जो कि चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को एक राज्य के रूप में स्थापित हुआ। ये संयुक्त प्रांत यानी कि यूनाइटेड प्रोविंस का पार्ट था। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें तो अगली बात होगी आपकी किसकी, आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश की जब हम बात करें तो आंध्र प्रदेश, इसका स्थापना दिवस एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मनाया जाता है। अब देखिए यहाँ पर चार स्टेट ऐसे हैं जो कि आपके एक ही, मतलब पांच स्टेट ऐसे हैं जो कि आपको एक ही साल में एक ही दिन स्थापित करे गए हैं, जिसमें आपका आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, केरला है, मध्य प्रदेश है और तमिलनाडु है। तो इन सबको एज इट इज़ आपको याद रखना है कि ये पाँच स्टेट हैं। हो सकता है आपसे कभी नंबर पूछ ले कि 1956 में कितने राज्यों का गठन किया गया, तो आपको याद रखना है पाँच थे। कौन कौन? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश। ठीक है, इस तरीके से आप इसको यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए इसके बाद अब इसके अंदर क्या कुछ था, किसका पार्ट था, ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं। चलिए एक बार देख लेते हैं इसको फिर भी। अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करेंगे तो that was part of Andhra state and Hyderabad state. जो उस समय हैदराबाद स्टेट हुआ करता था उसका एक पार्ट था। कर्नाटका की बात करें that was part of Bombay state और Coorg state, Hyderabad state and Mysore state. तो कई स्टेट में फैला हुआ था जिसको सबको जोड़कर क्या बनाया गया, कर्नाटका बनाया गया एक नवंबर 1956 को। इसके बाद केरला की बात करें तो that was part of Madras state and Travancore Cochin. इसके बाद मध्य मध्य प्रदेश की बात करें तो Madhya Pradesh was the part of central province, यानी कि जो आपका मध्य प्रांत था, and Berar princely state of Makarai and princely state of former Eastern States Agency. ठीक है, तमिलनाडु की बात करें तो एक नवंबर 1956 that was part of Madras state and Travancore Cochin. इसके बाद बात आती है कि वो स्टेट जो कि 1960 में गठित करे गए, जिसमें आपका गुजरात और महाराष्ट्र हैं, जो कि 1 मई 1960 को गठित हुए। गुजरात पार्ट था किसका, बॉम्बे स्टेट का, और जो महाराष्ट्र था ये भी बॉम्बे स्टेट का ही पार्ट था। तो बॉम्बे स्टेट को स्प्लिट करा गया और दो राज्य बनाए गए, गुजरात और महाराष्ट्र। ठीक है, 1960 में। इसके बाद अगला आता है आपका नागालैंड, जो कि उन्नीस में बना एक दिसंबर। एक दिसंबर उन्नीस में पहले नागालैंड यूनियन टेरिटरी था, उसके बाद इसको स्टेट में कन्वर्ट करा गया है 1963 फर्स्ट ऑफ दिसंबर को। इसके बाद हरियाणा की बात करें और बात करें पंजाब की, दोनों ही 1966 में गठित करे गए हैं एक नवंबर को। पहले ये दोनों ही पार्ट थे आपके ईस्ट पंजाब के। इसके बाद अगला यहाँ पर बात होगी आपकी मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा, ये तीनों स्टेट टीएमटी, टीएमटी सरिया आपको याद है ना, तो टीएमटी से आप याद रखिएगा मणिपुर, मेघालय और त्रिपुरा। टीएमटी, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, इस तरीके से कैसे भी करके, मतलब टीएमटी नहीं आएगा, सॉरी, एमटीएम याद रख लीजिए या फिर एमएमटी याद रख लीजिए, इस तरीके से कुछ भी अपना बना लीजिए। ठीक है, तो 21 जनवरी 1972 इसमें ये गठित हुए। अगर हम सबसे पहले बात करें किसकी, मणिपुर की, तो पहले एक यूनियन टेरिटरी था, फिर ये कन्वर्ट हुआ आपका स्टेट में। इसके बाद अगर हम सेकंड बात करें किसकी, मेघालय की, तो Meghalaya was the part of Assam, Tripura was union territory. तो कौन कौन सी यहाँ पर यूनियन टेरिटरी है, इनको भी अभी हम देखेंगे एक बार फिर से। ठीक है, तो यहाँ पर अभी हम बात कर रहे हैं ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट की, ये आपको सबसे पहले देखना है। सिक्किम की बात करें, सिक्किम 16 मई 1976 को सिक्किम, सॉरी 1975 को सिक्किम जो है ये एक राज्य के रूप में स्थापित हुआ। पहले ये किंगडम हुआ करता था, एक राजशाही थी यहाँ पर। इसके बाद 1987 में तीन स्टेट बने हैं, अरुणाचल प्रदेश, गोवा और मिजोरम। ठीक है, या फिर मिजोरम और गोवा।
दो बने हैं आपके 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को और गोवा बना है आपका 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को। सो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश पहले यूनियन टेरिटरी था, मिजोरम भी यूनियन टेरिटरी था। अब गोवा की बात करें, that was part of Goa, Daman and Diu, उससे अलग करा गया गोवा को दमन दीव से और इसको एक स्टेटहुड का दर्जा दिया गया। इसके बाद छत्तीसगढ़ की बात करें, 1 नवंबर 2000 में छत्तीसगढ़ बना, 9 नवंबर 2000 उत्तराखंड बना, झारखंड बना 16 नवंबर 2000 को। तो ये जो सीक्वेंस है सी यू जे, सी यू जे, इस तरीके से याद रखिएगा। सबसे पहले छत्तीसगढ़, फिर उत्तराखंड, फिर झारखंड, ठीक है। एक नौ पंद्रह, एक नौ पंद्रह, सन एक ही है 2000, ठीक है। पहले पार्ट ऑफ मध्य प्रदेश था और ये जो आपका था उत्तराखंड, ये पार्ट था उत्तर प्रदेश का, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का, और झारखंड की बात करें that was a part of Bihar. इसके बाद अगला आता है आपका तेलंगाना, ये आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा, 2 जून 2014 को इसका गठन किया गया, आंध्र प्रदेश से ये अलग हुआ। अब यहाँ पर आगे हम बात करें वो स्टेट जो कि आपके फॉर्म हुए इंडिपेंडेंस जो हमें मिली, स्वतंत्रता मिली उससे पहले, ये कौन कौन से स्टेट थे जो फॉर्म हुए थे। इसमें बिहार था, असम था और उड़ीसा था। बिहार आपका 22 मार्च 1912 में फॉर्म हुआ था और असम की बात करें 2 दिसंबर 1928 में और उड़ीसा 1 अप्रैल 1936 में। तो इस तरीके से ये सब कुछ है। बट यहाँ पर अभी एक बार हम यहाँ पर यूनियन टेरिटरी से स्टेट में कौन-कौन से कन्वर्ट हुए इनको यहाँ पर हम देखते हुए चलते हैं और इसके बारे में कई बार आपसे एग्जामिनेशन में पूछा भी जाता है कि कौन पहले यूनियन टेरिटरी था, बाद में एक स्टेट के रूप में गठित हुआ। तो इसमें एक तो है आपका नागालैंड, ठीक है। नागालैंड के बाद मणिपुर, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, ये सब यूनियन टेरिटरी थे जो कि कन्वर्ट हुए, मतलब जिनको स्थापित किया गया एक राज्य के रूप में, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है, that is also very important. So इसके साथ ही आज के इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं। इस पीडीएफ को लेने के लिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.